हेलो दियर स्टूदिन्स, वेलकम जो केरियर प्लानिट, मैसर्फ डॉक्टर अरपिताउजा, यौर बालोजी मेंटर, एक और वीडियो आचुका है हमारे पास question bank series का, तो हम section C जो है वो discuss कर रहे थे तो उसमें हम आगे continue करते हैं और हमारा next question देखते हैं, next question क्या है, question 39, question 39 किस अगलग type की होती है, और immunity के लिए हमारी body में पूरा immune system develop किया है, कुछ immunities ऐसी होती है, जो आपको parent से direct मिल जाती है, but कुछ immunity ऐसी होती है, जो की individual होता है, खुद time के साथ develop करता है, and कुछ immunities ऐसी होती है, जो बाहर से provide की जाती है, artificially, तो अलग-अलग type की immunities होती है, जिसक उनको divide किया होता है, active immunity जो खुद develop कर रहा है, अपनी body के through and passive immunity जो किसी की help से मिल रहा है, passive immunity ऐसा भी हो सकता है, parent से मिली है, तो वो innate immunity होती है, innate यानि की by birth immunity मिली है, या फिर हम vaccination के form में किसी भी तरह से immunity provide करते हैं, तो आपको immunity का basic point clear हो गया, तब हम हमारे question के तरफ चलते है किया है, what is innate immunity, तो यही से सबसे पहले clear कर लेते है, types of immunity, immunity के जो है, अलग-अलग types होते हैं, क्या है, देरार मेंली, two types of immunity, natural और innate immunity, first क्या हो गई हमारी, natural और innate immunity, ok, and second क्या हो गई, acquired immunity, ok, acquired जो है, वो खुद लेता है, उसे हम क्या कहते है, acquired इम्मुनिटी, दो टाइप के इम्मुनिटी हमारे पास हो गई, अब देखे, नेचुरल एंड इन्नेट इम्मुनिटी क्या होती है, अब पर्सन प्रोटेक्ट्स हिंसेल्फ फ्रॉम् डिफरेंट हामफुल एंड डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गनिजम, जब वो पर्सन क्या करता है, खुद ही, खुद से, अलग-अलग ताइप से क्या करता है, खुद को प्रोटेक्ट कर रहा है, तो यह क्या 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 आती है, जो बाइबर्थ इम्मुनिटी उसके अंदर होती है, वो क्या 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 है, इन्नेट इम्मुनिटी होती है, ओके, पॉइंट क्लियर हुआ, समझ माई पात अच्छे से, इसके अंदर कौन-कौन से होती हैं, हम यहां पर देखें, तो living beings get it since birth and it is obtained by barrier that check the entry of disease factor into the body, अच्छा, तो इसका मतलब क्या है, को जितने भी living beings होते हैं, यह automatically अपने body के अंदर, यह immunity लेकर ही birth लेते हैं, first point clear हो गया, और वो क्या करती है, prevent करती है किसी भी बाहर से आने वाले organism को अंदर, enter करवाने में, okay, clear हुआ, that check the entry of the disease into the body and this type of immunity or barrier capacity mainly has four types of factor, इसके पास four types of factors होते हैं, क्या-क्या factor है, first है physical factor, physically क्या-क्या हमारी body में इस तरह से develop किया गया है, जो कि क्या करता है, हमारी body को protect करता है from the entry of pathogens, okay, ठीक है, तो first है physical barrier, this first of all, prevent the microorganism from the entry into the body, जो सबसे पहले देखता है, कोई भी तरह का pathogen है, जो कि कोई ऐसा microorganism है, जो कि disease cause कर सकता है, वो हमारी body में enter ही ना करे, इस तरह का physical barrier हमारी body में बनाया गया है, this first of all, check the prevent हो गया, Thus, it is first line of defense, इसलिए इसको first line of defense कहते है, इससे हमारा question भी पूछा जाता है, अलग से exam में, जो कि हम prepare करेंगे, okay, Then, in this following organs, take part, सबसे first आगया, skin, skin, जो है, हमारी skin क्या करती है, एक तरह किसे protective mechanism का function करती है, किसी भी तरह के बाहर से आने वाले pathogen को skin बाहर पर ही रोक देती है, okay, यह इसका function हो गया, mucous membrane, mucous membrane का होती है, मारी inner side की जो भी lining है, जैसे की nostril के अंदर है, या फिस जितने भी inner visceral organs है, उसके उपर ही जो lining होती है, वो mucous membrane होती ही, क्या करती है, secrete करती है mucous को, ताकि mucous के through, वो जो है pathogen, वो हमारे blood के अंदर तक ना पौचे और वहीं से उसको बहार निकाल दिया जाए, point clear, and physiological barrier, और कुछ physiological barriers भी होते हैं, आपको यह point clear हुआ, उसके अलावा, और क्या-क्या, इसके अंदर factors होते हैं, तो देखिए, complement system, cellular phagocytic barrier and inflammatory barriers, इनका मतलब समझते हैं, हम कहने का मतलब क्या है, cellular phagocytic barrier, यानि कि हमारे blood में कुछ cells present हैं, वो cells क्या करती हैं, बाहर से वो पूरे time check करती रहती हैं, blood में कौन सी cells कहां हैं, क्या function कर रही हैं, और उसके बाद अगर कोई उनको pathogen मिलता है, तो उस pathogen को क्या करती है, kill कर देती है, okay, उनको पहचान का kill कर देती है, inflammatory barriers क्या करते हैं, मान लीजे हमें कहीं पर entry हुई है pathogen की, तो वहां पर कि cells जो होती है, inflammatory substances, inflammatory mediators secrete कर देती हैं, जिससे वहां पर inflammation हो जाता है, और एक alarming sign होता है, कि यहां पर कुछ infection हो गया है, point clear, then, the innate immunity is non-specific type of defense, यह non-specific होती है, particular, एक pathogen के लिए एक immune factor responsible नहीं होता, यह all over sub type की immunity आपको provide करती है, इसलिए यह non-specific immunity होती है, clear, innate immunity consists of various barriers, which prevent the entry of microorganism, जो की अलग-अलगी barriers देती है, जो की microorganism की prevention को रोकती है, यह point हमें clear हो गया है, तो physical barrier हमने पहले भी देखा था, इसमें क्या है, देखे, skin on our body is the main physical barrier that prevent the entry of microorganism, जो की हमारी microorganism को अंदर आने से रोकती है, हमारी पूरी body को skin ने क्या कर रखा है, cover कर रखा है, okay, and mucous coating of the epithelium lining in the respiratory system, gastrointestinal system and ureogenital tract, इन सब के अंदर क्या होता है, हमारी mucous membrane present होती है, जो कि mucous को release कर देती है, तो यह सारे जितने भी tract हैं, इन tract के अंदर से क्या होगा, microorganism वहीं पर trap हो जाएगा, और क्या होगा, उसे body के अंदर enter करने से हम रोक लेंगे, okay, तो इस तरह से physical barrier function करता है, physiological barrier क्या होते हैं, तो देखिए, physiological में, stomach के अंदर हमारा acid का secret होना, जो कि वहीं पर kill कर देता है, saliva in the mouth, mouth के अंदर lysozyme present होता है, okay, तो वो भी kill करता है bacteria को, tears from the eye, eye के अंदर जो tears निकलते हैं, यह सब क्या करते हैं, prevention करते हैं, microorganism का, या फिर microbial growth का, cellular barrier, certain types of leukocytes, सारी की सारी WBC का नाम यहां पर लिख लिख लिए, जितनी में WBC होती है, यह जिसे mainly neutrophil हो गई, monocyte हो गई, यह सब क्या करती है, killing का function करती है, of our body, and देखिए, इसके अंदर इसके अंदर इसके स्पेस्विक है, यहां से बहुत important question हमेशा बनता है, नीट के लिए भी काफी important रहता है, तो इसकी full form आपको पता होनी चाहिए, PMNL, PMNL क्या है, polymorphonuclear leukocyte are known as PMNL, यह full form हमें पूछी जाती है, polymorph nuclear neutrophil leukocyte, तो देखिए, यह जो है, यह neutrophil है, ठीके, polymorph nuclear का मतलब क्या है, बहुत जादा quantity के लिए के लोप्स प्रेजेंट होना, तो यह जो neutrophil है, इसमें nucleus के लोप्स प्रेजेंट होते हैं, okay, and monocyte and natural killer type of lymphocyte in the blood, as well as microphases in the tissue can phagocyte and destroy the microorganism, तो हमारे जो यह cellular barrier है, cellular barrier में किसके example लिखे है, neutrophil के कौन सी neutrophil, PMNL neutrophil, okay, उसके साथ ही monocyte, उसके साथ ही कौन, natural killer cell, जिनको हम NK cells भी कहते हैं, यह सब blood के अंदर, और tissue में कौन सी होती है, macrophase जो होती है, tissue में present होती है, इन सब का function क्या है, pathogen के पैचान हो, और उसको वहीं पर क्या कर दीजे, किल कर दीजे, आपको point clear हुआ, समझ में आई अच्छे से यह बार, तो यह काफी important है, तो यहाँ आप इसको अच्छे से learn करेंगे, चलें आगे, and cytokinin barrier, cytokinin barrier क्या है, virus infected cell, secret protein called interferon, अब मान लीजे हमारी कोई cell है, यह कोई WBC cell है, यह जो WBC cell है, बाहर से कोई आपके पास pathogen आया है, यह क्या है, कोई pathogen है, यह pathogen क्या कर रहा है, इस cell को इसने infect कर दिया, क्यूंकि अब यह cell किस तरह से infect होती है, तो देखिए, यह जो cell होती है, इसके चारों और इस तरहां से क्या करती है, इसको अंदर लेकर, इसे engulf कर देती है, जब इसको engulf करेंगी, तो क्या होगा, अब यह हमारी cell के अंदर आ चुका होगा, तो यह जो है हमारी cell के अंदर आ जाता है, तो cell के अंदर आने की वज़े से जो cell का nucleus present होता है उसके अंदर क्या होते हैं? तरह तरह के controlling factors present होते हैं जो कि इस cell को induce करते हैं वो क्या release करवाए? वो release करवाए interferons clear हुआ आपको यह point तो यह क्या करता है? interferons को clear करवाता है which protect the non-infected cell from further viral infection अब यह interferon क्या करेगा? जो की healthy WVC है जो की normal और healthy cells हैं उनको क्या करेगा? एक signal provide करेगा ताकि वो और infect ना हो सके और एक अच्छा सा क्या हो mechanism ready किया जा सके तो इस तरह से हमने इनने immunity को देखा I hope आपको यह अच्छा से clear हुआ होगा तो हम इसी के साथ next question की तरफ चलते हैं हमारा next question क्या कहता है? question 40 वो क्या है? और यह हमारे section C का last question है इस तरह से हमने A, B and C सारे sections complete कर लिये हैं write the pathogen carrier and affected organ of malaria generally malaria का सबसे famous question होता है malaria cycle जो है वो पूरी समझाई है जिसमें आपको बताना होता है question है, किस तरह से जो है plasmodium enter करता है and all यह तो सबसे important question होता है उसके अलावा एक और question हमें यहां पर पूछा गया है कि malaria का pathogen कौन है साथ ही इसका carrier कौन है और इसके affected organs क्या-क्या होते हैं तो देखो malaria जो है एक disease है जो की proto-जोवा से फैलती है pathogen अलग-अलग types की होते है तो उसके अंदर जो हमारा plasmodium होता है plasmodium की हमारे blood में entry हो जाती है तो इस entry की वज़े से क्या होगा यह जब भी enter करेगा then हमारे liver को affect करता है और जो plasmodium है उसकी दो life cycle होती है एक life उसकी रहती है host में जो की human है और एक रहती है carrier में जो की mosquito होता है कौन सा mosquito होता है female anophilis mosquito होता है आपको doubt हो सकता है male क्यों नहीं होता तो मैंने previous videos में पताया था इसका answer मुझे बताइए male mosquito क्यों नहीं वैक्टर है हमारे malaria का ठीक है सुनो फिर क्या होता है malaria is the mosquito born infectious disease caused by various species of parasitic protozoa कौन सा protozoa plasmodium protozoa के थूँ यह हमारे disease होती है mosquito born infectious disease है यह point clear हो गया cause of malaria क्या क्या causes है हमारे malaria के तो देखिये these are the manufacturer that can cause malaria जो कि क्या कर सकता है malaria को करवा सकता है first है bitened by the malarial vector mosquito कौन सा anaphilis second use of shared and infected serines अगर आप blood contact हो जाए जिस blood में plasmodium है वो blood क्या हो contact हो जाए तब भी दिक्कत आती है organ transplantation हो जाए transfusion हो blood transfusion हो या कोई भी तरह का transfusion हो and from an infected mother to her baby during the birth यह सारे reason है हमारे किसके causes के यह हमारे malaria के cause होती है आपको point clear हो गया उसके बाद में आता है symptoms of malaria तो malaria के क्या क्या symptoms है तो यहां पर symptoms लिखा है they are exhibited within the 7 to 18 days यह 7 to 18 days के अंदर अंदर देखने को मिलता है of being infected common symptoms है इसके अंदर fever, fatigue, chills, ठंड लगना, vomiting and headaches उसके अलावा diarrhea, anemia, muscle pain होता है profuse sweating and convergence आते हैं and bloody stool हमें देखने को मिलता है तो यह हमारे common factor है यह हमको as a symptom अच्छे से ध्यान रखने है clear हो गया यह point अब हमने इसके आगे चलते हैं देखते हैं क्या है okay, in severe cases, malaria can be divestitating it can lead to seizures, eventually death पहले तो convergence eye, convergence के बाद seizures eye, body vibrate जैसे करने लग जाती है person coma में भी जा सकता है and उसके बाद में death हो जाती है ultimately, okay तो यह severe cases में होता है plasmodium के अलग-अलग variant present है okay, plasmodium vivax, falciparum okay, तो उसमें जो falciparum होता है वो बहुत ही जादा dangerous होता है उसमें यह condition होती है malaria parasite exists in the form of motile sporozoid motile sporozoid कैसा दिखाई देता है हम देखते हैं इस तरह का motile sporozoid के form में हमारा plasmodium present होता है यह इसका nucleus है point clear factor of malaria is the female anophilis mosquito female anophilis mosquito होता है जो कि transfer करता है malaria sporozoid को किसके form में हुआ देखिए sporozoid के form में into the host cell किसमें? host cell में होता है when an infected mosquito bite a human जब एक infected mosquito जो है bite करेगा human को तो क्या होगा वो उसके saliva होता है saliva से हमारे body के अंदर अंदर कर जाता है the sporozoid travel into our blood and accumulate in the liver फिर liver में क्या करता है accumulate रहता है तो आपके साथे questions का अंचल मिल गया है यहां पे vector कौन है? anophilis? किसको affect कर रहा है? human को affect कर रहा है? कौन सा organ? liver को यह affect करता है और इसका pathogen कौन है? इसका pathogen है हमारा protozoa कौन सा protozoa? plasmodium okay clear हुआ यह point भी these parasite initially multiply within the liver यह liver के अंदर पहले बहुत जादा multiply करते हैं by damaging the liver cells and rupture the blood cell फिर वियो क्या करते हैं? blood cell को rupture कर देते हैं into the body malaria kills by causing the destruction of red blood cell यह हमारी RBC का इतना जादा destruction कर देते हैं कि ultimately person के death भी हो सकती है in the host okay the parasite reproduce asexually in the RBC देखिए मेरे बात clearly ध्यान से सुननेगा जो हमारी body के RBCs होती है red blood cells होती है उन red blood cells के अंदर क्या होता है? यह जो हमारा parasite है कौन सा parasite? जो plasmodium है वो बहुत ही जादा continuously reproduction करता है कैसा reproduction करता है? note करिए asexual reproduction वो करता है point clear bursting the cell and releasing more parasite to infect more cell एक RBC आई एक RBC के अंदर गए और वहाँ को उसको multiply किया asexual reproduction की help से then वो उसको rupture कर दिया बहुत सारे parasite हो गए दूसरी normal healthy cells को भी उन्हों ने क्या गया infect कर दिया okay the rupture of the red blood cell by malaria पर ऐसा release a toxin called hemozoin फिर से important point आगया वो जो है hemozoin को release करता है causes the patient to experience condition known as chill आपको यह question mind में आता है कि क्यों महाँ पर chill है fever होता है headache होता है तो hemozoin जो है उस toxin के release की वाज़े से ऐसा होता है when the female anophilis mosquito bite and infected human the parasite enter to the अब क्या होगा यह जो body है वो completely infected हो चुकी है plasmodium से अब next malaria next mosquito आया उस mosquito ने क्या क्या again उसको bite किया okay अब मान लीजी कोई normal mosquito भी हो सकता है या फिर जिसने किया था जिसकी वज़े से प्लाज़मोडियम ने एंटर किया है वही mosquito भी आ सकता है again second time क्या हुआ उस person को जो हमारे mosquito है उसने bite किया and वो जो blood है वो उसके अंदर चला हिया तो जो हमारा host था जो human था human के अंदर हमने क्या देखा asexual reproduction हुआ था लेकिन जब वो कहां जाता है वो mosquito के body में जाता है तो वहां पर इसका क्या होता है उस body में इसका sexual reproduction होता है sexual reproduction के बाद again new organism का formation हो जाता है वो उनकी saliva के अंदर store हो जाता है और saliva से वो next ready है अगले host को फिर से infect करने के लिए तो इस तरह से जो cycle है पूरी complete होती है okay the parasite enter the mosquito's body along with the human blood and it is उसके बाद में क्या होता है जिस blood को उसने लिया था उससे वो उसके body में enter कर जाता है it is inside the mosquito body that actual development and the maturing of the parasite यहीं पर फिर से उसका development and maturation होता है the parasite produces in the human body reach the intestine of the mosquito to mosquito की intestine के अंदर वो पहुचते है और वहां पर जो male and female cells है वो fertilize होती है किसमें इस्टाइन में fertilize हुई of the mosquito to lead to the formation of sporozoid again sporozoid का formation होता है and क्या होता है on maturing the sporozoid break out the mosquito's intestine and migrate to the salivary gland and salivary gland में पहुच जाते है mosquito की once they reach the salivary gland they'll wait till the mosquito bite human उसके बाद से फिल से ये cycle चलने लग जाएगा इस तरह से हमने पूरा का पूरा इसका mechanism देख लिया और हमें सारे पॉइंट इसमें अच्छ से clear होगे इसके साथ ही आप जो इसके साथ चार्ट बनावा था नोट बुक में वच्छे से फिर से बनाएंगे तो बुक में बना है वैसा डाग्राम तो नहीं है ये बट ये काफी सिंपलिस्ट फॉर्म में समझाया गया है इस डाग्राम में हम सबसे पहले देख लेते हैं जो भी मेल रिप्रॉडॉक्टिव सिस्टम होता है उसमें क्या होता है एक होता है मेन औरगन बाकी होते हैं accessory organ तो main organ हमारे यहां पर क्या है testis है यह जो testis होते हैं यह किसके अंदर रहते हैं scrotum में रहते हैं या फिर scrotal sack में रहते हैं scrotal sack is a bag like structure यह जो bag like structure है यह एक ही bag like structure होता है जिसके अंदर दोनो testis जो होते हैं वो land करते हैं और वो वहाँ पर protected form में रहते हैं First point आपको clear हो गया Scrotal sec के बारे में Scrotal sec जो है ये dark color का hairy back like structure होता है जिसके अंदर दोनों testicles लाए करते हैं First point clear Okay उसके बाद देखिए यहाँ पर इसके अंदर क्या present होते हैं ये testis present है इन testis का क्या function है क्या होता है इसके अंदर तो एक ही testis को हम थोड़ा सा elaborate करके इसका बड़ा diagram देखते हैं तो देखिए इसके अंदर क्या होता है जो हमारा testis है यहाँ पर हमने क्या बनाया है इसके बाहर Scrotal sec बनाया है ये Scrotal sec से जो हमारा testis होता है वो क्या करता है muscles के थ्रू connected होता है dartos muscle के थ्रू इसके अंदर connected होता है और एक और muscle, trimester muscle भी present होती है point clear हो गया, first point second, ये जो testis है इस testis को किस capsule ने cover कर रखा है testicular capsule ने cover कर रखा होता है जिसकी दो membrane होती है inner and outer तो इस outer और inner membrane को हम क्या कहते हैं, tunica, albuzynia and tunica vaginalis testis की membranes हो गई inner and outer membrane उसके बाद testis के अंदर 250 to 100 क्या होते हैं pyramidal shape के lobe presence होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, testicular lobules कहते हैं, point clear हुआ, आपको अच्छे से डिगरा है ये diagram, तो ये जो testicular lobule होता है, इसके अंदर क्या present है बहुत सारे 250 से 300 तक lobules present होते हैं और सारे lobules के अंदर क्या present है seminiferous tubules present होती है देखिए हमने purple color से draw की है ये जो seminiferous tubule है ये इस तरह से इसके अंदर हर lobules में 2 to 3 के form में present होती है, कौन? seminiferous tubules, okay ये जो seminiferous tubule है, इसके साथ इसके अंदर blood vessels, nerve supply and all भी साथ में present होती है, सारी कि सारी seminiferous tubule क्या करती है एक jaw like structure बनाती है जसे हम क्या कहते है, ratte testis, okay, तो ये ratte testis बनाती है और ratte testis जो होतі है सारी कि सारी ratte testis क्या करती है, सबसे यह हैं seminiferous tubules आके mix हो गई, एक jaw जाल जसा structure बना दिया, ये जो structure यह क्या करेगा वास इफ्रेंस के फॉर्म में बाहर एक S-Single Tube निकलता है अब यह ट्यूब बहुत ज्यादा लंबी होती है तो यह highly coiled form में present होती है यह point आपको clear हुआ highly coiled form में यह क्या करती है यह continuously ऐसे packed structure बनाती है जिसे आपीडिडाइमिस कहते हैं इसे एपीडिडाइमिस कहते हैं point clear हुआ आपको then एपीडिडाइमिस से next जो है testis से बहां निकल जाती है वास डिफ्रेंस के form में तो अब हम क्या देखते हैं वास डिफ्रेंस को देखते हैं तो यह रही वास डिफ्रेंस यहां पर क्या प्रेजेंट था यह एपीडिडाइमिस प्रेजेंट था Okay, apity dimens से यहां से क्या निकल गई? was difference निकल गई was difference जो होती है ureter को कुछ इस तरह से cross करती है ureter को cross करते हुए यहां पे एक broad structure के form में खुल जाती है same to same उस दूसरे testicle के साथ होता है वहां पर क्या होती है? इसी तरह से was difference निकलती है यह क्रॉस करती है किसको यहां पर यूरेटर को क्रॉस करती है और इसमें एक broad structure के form में खुल जाती है जिसे हम क्या कहते हैं ampula कहते हैं तो testis clear हो गया यह क्या हो गई यह हमारी was difference हो गई and was difference के बाद यह किसमें खुल गई मतलब इसका एक broad structure के form में convert हो गई जिसे हम क्या कहेंगे ampula कहेंगे आपको easy लगता है book का diagram वो draw कर सकते हैं यह easy लगे यह भी draw कर सकते हैं उसके बाद इसी के अंदर क्या open होती है एक structure है जिसे हम कहते हैं seminal vesicle क्या है यह हमारा seminal vesicle यहाँ पर present है तो seminal vesicle की opening इसके अंदर होती है और यह जब दोनों opening एक साथ इधर से यहाँ पर क्या आ रही है आपके पास vast difference आ रही है अगला क्या है हमारा seminal vesicle है यह दोनों किस form में खुलते हैं यह दोनों यहाँ पर खुलते हैं फिर यहाँ से क्या आ जाती है अगली structure हमारी prostate gland की यहाँ पर अगली structure क्या है prostate gland हमने पढ़ा था यूरित्रा जो होती है जहां से start हो रही है यूरिनरी प्रेडर के neck पर present होती है कौन सी gland प्रोस्टेट gland तो यहाँ पर आ गई हमारी प्रोस्टेट gland ओके clear हुआ यह point then उसके बाद यहाँ से यूरित्रा start होती है जो की ureo genital tract कैलाती है ठीक है यूरिनरी जनाइटल tract क्यों कहते है क्योंकि यहाँ से urine भी pass out होता है साथ इसको genital tract क्यों कहते है क्योंकि यहीं से secret होता है sperm दोनों point आपको clear हो गए चलिए इसी के साथ यहाँ पर आपको एक और structure दिख रहा है जिसे हम क्या कहते है इसे हम कहते हैं bulbou urethral gland bulbou urethral gland या फिर इसे और क्या कहा जाता है cowper's gland भी कहा जाता है clear? ओके यहाँ पर क्या होता है यह जो urethra है इस urethra के चारो और एक spongy tissue जो होते है वो इसके चारो और present होते है जहाँ continuously क्या होता है blood filling का process होता है ठीक है तो ये जो structure है ये किसका structure हो जाता है penis का structure हो जाता है फिर उसके बाद इसके अंदर इसकी जो terminal point होता है ये काफी bulge out point होता है और इसे हम क्या कहते हैं glance penis कहते है ये जो glance penis है इसके उपर एक skin जो होती है वो skin की covering होती है जिसे हम prepuce कहते हैं तो यहां पर यह covering हमें देखने को मिलती है और साथ ही यह भी diagram को इसमें इसको mention कर सकते हैं डाइग्राम में urinary blader को जहां पर क्या present है? Urinary blader तो यह जो है हमारा पूरा का पूरा male reproductive system देखने को मिलता है अब हम सबके function देख लेते हैं किसके क्या-क्या function होते हैं ताकि हमारे सारे points clear हो जाएं सबसे main organ is testis testis के अंदर जो हमने lobus देखे थे 250-300 lobus जो present थे इनके अंदर जो seminiferous tubules हैं seminiferous tubules के अंदर cells present होती है ledic cells, sertoli cell and जो कि sperm को बनाएगी spermatogonia जो होती है वो सारी के सारी इसके अंदर cells present होती है जिससे आगे spermatid and sperm का formation होता है initially वो spermatid की form में निकलते हैं spermatid जो होते हैं ratatestis के थू, was difference के थू epididymus में आते हैं और यहाँ पर यह क्या होते हैं non-motile होते हैं इसलिए इनको हम क्या कहते हैं spermatid केते हैं फिर उसके बाद क्या होता है यहाँ से किस में जाते हैं was difference में जाते हैं यह रही was difference यहाँ से निकले कहाँ पर गई was difference में गई and जो was difference है वहाँ से होते हुए वो ampula के थू किसके अंदर खुलते हैं seminal vesicle के अंदर खुलते हैं समायनल वैसिकल क्या करता है सीमन को रिलीज करता है और जो यह स्पर्मेटिड है यह क्या करते हैं अब स्पर्म में कनवर्ट हो गए क्योंकि जो स्पर्म थे वो किसके अंदर सीमन के साथ ल्याने के लिक्विड के साथ मिक्स हो गए एंड ये next किसके अंदर खुलते हैं इसका यूरित्रा का ट्रेक्ट है और साथ ही ये किसका structure होता है ये penis का structure होता है जो कि erection में help करता है ताकि जो हमारा पूरा का पूरा सीमन है उसको ejaculate किया जा सके इस तरह से ये पूरा का पूरा structure हमें देखने को मिलता है साथ ही साथ हमें अगला question क्या पूछा था जो sertoli cell है उसके function बताईए sertoli cell क्या होती है it is a nurse cell इसे हम nurse cell भी कहते हैं ये जो होती है less in number होती है as compared to lady cells and large in size इनकी size जो होती है बड़ी होती है and ये columnar type की होती है किस तरह की होती है columnar type की cells जो है ये होती है function क्या है ये support provide करती है developing spermatids को nursing का function करती है okay साथ ही ये क्या करती है disintegrate करती है unnecessary cytoplasm of spermatid spermatid का जो unnecessary cytoplasm है उसको ये disintegrate करती है secrete the inhibin hormone inhibin hormone जो की एक protein hormone है उसको secret करती है जो की regulate करता है function of FSH को तो इसका ये सारा काम था support करना and nourishment provide करना point clear हुआ आपको सारी बात अच्छे समझ में आई तो इस तरह का जो होता है ये male reproductive system होता है clear तो आब हम थोड़ा सा testis पर focus करें तो यहां पर देखिए जो seminiferous tubules होती है seminiferous tubules के अलावा यहां पर क्या क्या प्रेजेंट होता है कुछ endocrine cells blood capillaries nerve fibers सारे के सारे प्रेजेंट होते है अब देखिए seminiferous tubules के अलावा इसके अंदर जो connective tissue होता है इस connective tissue में interstitial cell या फिर lady cells जो होती है प्रेजेंट होती है जो कि secret करती है testosterone hormone को तो testosterone hormone हमने पढ़ा है यह क्या होता है यह secondary sexual characters को generate करता है और sperm के formation के लिए उसके development के लिए भी important होता है point clear हो गया तो आपको समझे में आ गया seminiferous tubules है और इसके साथ ही क्या है interstitial cells है जिसे हम lady cell भी कहते हैं जो testosterone को cigarette करवाता है उसके अलावा इसके साथ क्या होता है spermatogonial cells and supporting cells भी present होती है spermatogonial cells and supporting cells present होती है spermatogonial cells क्या होगी spermatogonia बनाएंगी उससे आगे continuously meiosis and mitosis के development से ये आगे develop करेगा I hope आपको ये सारे के सारे points अच्छे से clear हुए हैं और आपको सारी बाते अच्छे समझ में आई हैं तो इस तरह से हम पूरा male reproductive system देखते हैं आपने sertoli cell के function पूछे exam में हमारे lady cell के भी function आ सकते हैं तो अगर आपको lady cell का function पूछे तो lady cell जो होती है इसे interstitial cell भी कहते हैं और इसका function क्या है इसका function है testosterone को secret करवाना जो की male hormone है clear हुआ ये point तो इस तरह से हमारा आज का वीडियो यहीं तक है हमने सारे question discuss किये है इसके बाद हम अगले वीडियो में देखेंगे तब तक के लिए पढ़ते रहिए Thank you students दो को दो же एके लुष ये से की सारेकी रहर रह में एक है जज सकाय तक किया ओ deeply देई पेखेंगे